आप जैसे की कल्टन देख सकते ही मेरा आम पर्दा है जैसे की होता है और मैंने जो लिया है ये दिखेगा आप इसमें देख सकते हैं आप इसमें करे डिजान मिलते हैं डॉल्फिन वगरा सब कुछ मिलता है तो आप अपनी पसंद के चौईस का पर्दा ले सकते हैं तो मैंने ये चौईस किया था अब हम इसे light वाला परदा कैसे बनाएं तो हम रात में light को on करते हैं तो ये light वाला कल्टन हमारा तयार हो जाता है हनी कि बंच जाता है तो ये idea मेरे दिमाग में आए I hope ये idea आपको भी अच्छा लगेगा अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और like जरू करीगा तो चलिए देखते हैं मैंने इस तरह किस तरह किया है ऐसा कल्टन आप बच्चों की रूम में भी लगा सकते हैं और अपने रूम में भी लगा सकते हैं तो इसमें मैंने एक तो पहले ये mermaid वाला कल्टन चूस किया है तो जिसमें मेरा color जो है multi color आ रहा है mermaid जो है multi color की आ रही आप नीचे से देख सकते हैं और दूसरा वाला मैंने इसी की कॉंबिनेशन में एक इस तरीकी का लिया है जिसमें किला टाइप का कुछ बन रहा है तो आप देखेगा वह आपकी चौइस पर डिपेंड करता है अब मैं दिखाती हूं आपको अब मैंने जो एक एक लाइट वाली लाइट मैंने लेके यहां लगा दी है साअध से ताकि जब भी मुए इस से टू करूं लाइट को यह कल्टन चमकने लगी मेरे आप विह देख रहे हैसी मैंने यह दूसरी tenant में लगाई है कि Blight यह देखेगा इस यह मैंने ब्लू कलर इसलिए लिया है क्योंकि ब्लू कलर में बहुत अच्छा फास्ट कलर मुझे मिल रहा था इसी कारण मैंने यह ब्लू कलर चूज किया है तो जब यह फॉक्स लाइट का पड़ता है मेरा कल्टन के उपर बैक साइड से तो यह मरमेट चमकने लगती है और आप में यगीन मानिये इतना प्यारा लुक इनका लगता है बहुत ही प्यारा लुक लगता है मैं आपको दिखा भी दूंगी वीडियो में कि इतना प्यारा लुक आता है नाई टाइम में और देखेगा यह कर्टन जैसी इस पर कर्टन पड़ा तो यह मरमेड चमकने लगी यह देखेगा यह मरमेड देखेगा चमकने लगी है मरमेड तो आप कोई सी भी च्वाइज कर सकते हैं अपने अकरती में कोई सी भी ले सकते देखेगा यह साइड से बैक साइड से जो है वो फोक्स पढ़ रहा है तो मैं कल्टन इसको डाल देती हूं देखेगा तो यह लुक इसका रात के टाइम में आता है बहुत ही प्यारा लुक लगता है देखेगा कितना अच्छा लुक आ रहा है वीडियो को शेयर करना न भूले वीडियो जरूर शेयर करें अपने फेस्बुक इंस्टोग्राम पर आप शेयर कर सकते हैं मेरे वीडियो को और चैनल को जरूर सस्क्राइब करेगा आपको अच्छा लगेगा अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर करेगा